नमस्कार दोस्तों ओपो ने अपना नया फोन A77 लाँच कर दिया है तो आईए आपको बता देते हैं इसकी स्पेसिविकेशन के बारे में जी हाँ दोस्तों ओपो के फोन की जो स्क्रीन है वो है 5.5 इंच IPS LCD मल्टी टेश डिस्प्लेई और इसके जो resolution है वो है 1980 x 1080 pixels आपको बता दे कि यह 4G network को स्पोर्ट करेगा और MediaTek MT6750T चिप सेट है इसमें 1.5 GHz Octagonal processor है 4GB की RAM है 13MP का front camera है और 16MP का सॉरी मैं गलत गलत बोल गया 13MP का rear camera है और LED flash है उसके साथ और 16MP का front camera है इसके साथ तो आपको बता दे कि जो memory है वो 64GB है internal memory और 128GB external memory तक आप इसको जो है expand कर सकते हैं और जो normal features है like Bluetooth है GPS है, Wi-Fi है और जो इसकी memory है वो है 3200 mAh battery इस सेनफ और इस type of smartphone Android version है इसमें 6.0 जो की लगबग latest ही है और आपको बता दे कि यह जो announce हुआ था इसकी announce होने की date थी 18th May 2017 को pre-order जो है इसके 19 May को शुरू हो चुके थे और आपको बता दे कि approximately जो इसकी कीमत है 23,400 रूपीज जी हाँ 23,400 रूपीज जो है इसकी कीमत है और इसकी dimension के बारे में आपको और बता दू मैं कि 7.3 mm thickness है इसकी और जो है 153 grams का है color है इसके में gold and rose gold waterproof बिलकुल नहीं है fingerprint है और और कुछ बताने लाइक मुझे लगता है इसमें आपको नहीं है बाकिया बहुत ही अच्छा phone निकाल रही है वैसे तो और एक चीज बता दू कि आपको इसमें जो RAM है वो 4GB की RAM मिलेगी और मुझे लगता है इसमें आपको बताने के लाइए और कुछ तो नहीं है पर आपको बता दू कि मेरे पास था OPPO का phone ये वीडियो बनाने के लिए बट किसी reason करके मैं वो phone जो है use नहीं कर पा रहा हूँ तो बाफिचाता हूँ आप लोगों से और आप लोग ऐसे ही मुझे प्यार देते रही है और मेरी वीडियो को शियर करते लिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों धन्यवाद दोस्तों थैंक यू